जैहिंद वंदे मातरम मैं सुबूही खान सिविल लॉज यानि की शादी, ब्या, विरासत, जमीन, जाइदाद, संग्रक्षर, प्रतिपालन या फिर गोद लेने के कानून आदी आजकल ये सवाल उठ रहा है कि हमारे देश में एक यूनिफॉर्म सिविल कोड होना चाहिए यानि कि आप किसी भी पंथ, किसी भी मजभब, किसी भी जाती के हो, एक समान सिविल, कानून, सब के ओपर लागू होना चाहिए लेकिन कुछ लोगों ने समाज में ये अफ़ाप उडानी शुरू कर दी है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड मुसल्मानों के खिलाफ है मैं सर्वोच न्यायाले में अधिवक्ता हूँ, एक समाजिक कार्य करता हूँ और इत्तफाख से, मजभब से मुसल्मान भी हूँ तो मैं इस विशे को क्लियर करने के लिए आप लोगों के सामने इसली मौजूद हूई हूँ क्योंकि मैं ये मानती हूँ कि मुसल्मान समाज को युनिफॉर्म सिविल कोड की आज सबसे ज़ादा जरूरत है मैं आपको कुछ उधारण दे कर ये बात समझाने की कोशिश करूँगी हम लोग राष्टर जागरन अभ्यान नाम से एक अभ्यान चला रहे हैं जिसमें हम भारत प्रवास बने उस अभ्यान में प्रवास करते हुए हम लोग हैदराबाद पहुँचे वहां हमें जाकर पता चला कि हैदराबाद में आज भी अरब से सतर सतर असी असी साल के बूरे शेख आकर बारा बारा साल की बच्चियों के साथ निकाह करते हैं उसको नाम दिया है मिस्यार मैरिज यानि की ट्रैविलर्स मैरिज जब तक उनकी यातरा चलती है तब तक वो निकाह चलता है जब वो यातरा खत्म हो जाती है तो निकाह की एकस्पाइरी डेट आ जाती है एक छोटी सी बच्ची का शारीरिक शोशन करके दुशकर्म करके ये शेख अपने देश चले जाते हैं और बोलते हैं कि इसकी इजाज़त उनको शरिया देता है आज भी मुसल्मान समाज में पुरुष, बहु विवा करते हैं अपनी बीवी के होते हुए अपनी बीवी की मौजूदगी में दूसरी बीवी लाते हैं आप सोचिए कि एक महिला का शारीरिक, मानसिक, मनोवग्यानिक, आर्थिक हर तरीका शोशन करके ये पुरुष, बच के निकल जाते हैं शरिया लौकियार लेकर चोटी-चोटी बच्चियों के साथ, बारा-बारा साल की बच्चियों के साथ, किसी भी उमर का कोई व्यक्ती, जवान हो, बुड़ा हो, निकाह कर सकता है ये बोलकर कि शरिया में बारा साल की बच्चियों के साथ निकाह जायज है जब कोई बच्ची puberty attain कर लेती है उसको periods शुरू हो जाते हैं तो शरिया के मुताबिक उसके साथ निका किया जा सकता है ऐसा इन लोगों का मानना है एक होता है adoption यानि गोद लेने का कानून मुसल्मान समाज में गोद लेने का भी कोई अधिकार नहीं है अगर कोई मुसल्मान महिला किसी भी कारणवश बच्चा पैदा नहीं कर पाती है तो उसको याधिकार नहीं है कि वो अपने देश की adoption laws का इस्तमाल करते हुए कोई बच्चा गोद ले ले क्योंकि उस महिला के बच्चा पैदा ना कर पाने की स्थिती उसकी वो एक दुखद स्थिती भी मौका देती है एक मुसल्मान पुरिश को कि वो दूसरा निकाह कर सके इस बात पर कि तुम तो मुझे बच्चा नहीं दे सकती हो तो मैं दूसरी शादी करके मुझे बच्चा चाहिए गोध लेने का भी अधिकार एक मुसल्मान महिला के पास नहीं है यानि की सरपरस्ती संग्रक्षड के जो कानून होते हैं देश में वो भी मुसल्मानों के उपर अपलाए नहीं होते हैं एक मेरे पास अभी कुछ दिन पहले केस आया मैं आपको बताना चाहती हूँ से माज होती है वो नैचरल गार्जे नहीं होती है बच्चे की अगर फादर की किसी कारणवश डेथ हो गई है तो उस बच्चे की गार्जेंशिप ससुराल वालों के पास जाएगी तुम कौन तुम तो कुछ हो ही नहीं ऐसा बोलकर उस महिला को घर से निकाल दिया गया यह उधारण में आपको इसलिए दे रही हूँ कि जो भी मुसलिम समाज के पढ़े लिखे लोग हैं मुसल्मान समाज के जो राशनल लोग हैं सोचने समझने वाले लोग हैं या जो पेगंबर मुसल्मान के रास्ते पर चलना चाहते हैं वो लोग मनन करें अपने आप से सवाल करें कि प्रॉफिट मुसल्मान महिलाओं के अधिकारों की बात करते थे उनके समय में अरब में छोटी-छोटी बच्चियों को पैदा होते ही दफना दिया जाता था उन्होंने उन बच्चियों को बचाने के लिए कहना शुरू करा कि जिसके घर में बेटी पैदा हुई है उसको अल्ला ने अपना सलाम बेजाए पैगंबर महमा सलाम अपनी बेटी बीबी फातिमा के आते ही उनके सम्मान में खड़े हो जाये करते थे पैगंबर महमा सलाम ने जो पहली शादी करी वो अपने से बड़ी उमर की महिला से करी एक विद्वा महिला से करी, एक बिजनिस वुमन से करी, जो तिजारत करती थी, कोई नकाब पोश या अपना चेहरा डखके चार दिवारी में बैठी हुई किसी महिला से उन्होंने निका नहीं किया था, तो हमारे प्रॉफिट हमें महिलाओं का सम्मान करना सिखा कर गए हैं, प्रॉफिट महम्मा अपने घर के काम खुद करते थे, खाना खुद बनाते थे, कपड़े खुद दोते थे, घर के सारे बेसिक काम खुद करते थे, उनके रास्ते पर चलने वाले हम लोग, हमने महिलाओं को एक सेक्शुल कॉमोडिटी बना दिया है, इस्लामिक समाज के, म पराद महिलाओं के और छोटी-छोटी बच्चीयों के साथ होते हैं, और अगर उनके फेवर में कोई कानून आ रहा है, तो हम उसका भी विरोध करने के लिए खड़े हो जाते हैं, हम क्या कर रहे हैं, मैं अपील करना चाहती हूँ, इस्लामिक समाज के जितने भी समझदार लोग हैं, ठीक है आपके नाराजगी किसी व्यक्ती, किसी संगठन या किसी पार्टी से हो सकती है, लेकिन उन छोटी-छोटी बच्चीयों की तरफ देखिए जो अपनी सुरक्षा के लिए, अपने सम्मान के लिए, अपने भविश्य के लिए हमारी तरफ देख रही हैं, ह है हिंद बंदे मात्रम